सिर्शिया गांडे रोड के बेरगी में हुए एक चोरी के मामले में सीमा विवात के कारण FIR दर्ज नहीं हो पा रही है सुमवार तक इस मामले का कोई हल नहीं निकल पाया बताया गया कि बीते 14 सितंबर को बेरगी इस्थित नाना का धाबा में रात में लगभग साथ से 65 हजार रुपे मुले के समानों की चोरी हो गई थी धाबा के संचालक धरमेंद्र कुमार वर्मा ने बताया कि रात में लगभग 9 बजे ये धाबा बंद करके घर गए और जब सुबह वापस 6 बजे लोटे तो देखा कि गेट का ताला तूटा हुआ है और इन्वर्टर, बैटरी, गैस टंकी, प्रिंटर, होम थेटर, मिक्सियादी, सारा समाना ग्यात चोरों ने चोरी कर ली है संचालक धरमेंद्र वर्मादवारा बताया गया कि चोरी की रिपोर्ट दर्श करवाने के लिए जब ये मुफसिल ठाना के रेड़ी पहुँचे तो ठाना में बोला गया कि आपका होटल बेंगाबाद ठाना अंतरगत आता है इसलिए आप बेंगाबाद ठाना में अफायार दर्श करवाईए उसके बाद जब ये बेंगाबाद ठाना पहुँचे तो वहाँ बताया गया कि इनका होटल बेंगाबाद ठाना छेतर नहीं बलकि मुफसल ठाना में पड़ता है इन्होंने बताया कि इसके चिकायद इन्होंने सदरस डिप्यों से भी की उनके द्वारा F.I.R. दर्ज करने का अस्वासन तो मिला लेकिन अभी तक F.I.R. दर्ज नहीं किया गया है इसी सीमा विवाद के कारण आज कई दीन बीट जाने के बाद भी इस चोरी के घटना में कोई कारवाई नहीं होने के बाद धाबा के संचालक धर्मेंदर वर्मा के द्वारा बताया गया अब देखना यह है कि कब इस सीमा विवाद को सुलजा कर इनका F.I.R. किस थाने में दर्ज किया जाता है दर्मेंदर कुमार वर्मा मेरा नाम है मैं वेरगी में रहता हूँ यही में नाना जी का ढाबा ओपनिंग किया था दो तारीक को और चार्वदा तारीक रात को हम ताला बंद करके यहां से घर गए फिर सुभे छेवजे जब आएं तो यह ताला तुटा हुआ था और अदमी चिळ यहां से चोरी वो गया सुहे जब आएं तो यहांसे टोटल सवान गाए था मैंने यहांसे आवेदं दिया मुफसिल खाना में तो मुफसिल खाने वाले को कहना आए कि यह मेरा सिमा में आऩ니다 बहां चाहिई सोद्लाइं से ने खॉन कामें के लिए और भी है तो झाल